नमस्कार दोस्तों, मैं जयप्रकाश सिलाइच आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम आरपीएससी लेक्चरर टेक्निकल एजुकेशन 2020 में आया क्वेश्चन सोल्व करेंगे। यही क्वेश्चन RPSC ACF and FRO 2018 में भी आया हुआ है। क्वेश्चन है, एक मैट्रिक्स के कॉरस्पॉन्डिंग सारणिक दे रखा है जिसकी फर्स्ट रो है 1 + x 1 1, second row है 1 1 + y 1 और थर्ड रो है 1 1 1 + z। इसकी वैल्यू हमें बतानी है कि इसकी वैल्यू कितनी होगी। तो इस सारणिक के वैल्यू के लिए हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं। फर्स्ट ऑप्शन है x y z into 1 + 1 upon x plus 1 upon y plus 1 upon z। Second option में सिर्फ एक्स वाई जेड दे रखा है और थर्ड ऑप्शन में 1 + 1 upon x plus 1 upon y plus 1 upon z दे रखा है और फोर्थ ऑप्शन में 1 भी नहीं दे रखा है, यानी 1 upon x plus 1 upon y plus 1 upon z दे रखा है। तो इसका आंसर क्या होगा? तो पहले इसे थोड़ा मेथड से सोल्व करते हैं, फिर देखेंगे कि एग्जाम में डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, फर्स्ट रो से x common ले रहा हूँ, फर्स्ट रो से x common ले रहा हूँ, सेकंड रो से y common ले रहा हूँ और थर्ड रो से z common ले रहा हूँ। चूंकि मैट्रिक्स सिमेट्रिक है उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमें सारणिक दे रखा है, यानी हमें जो मैट्रिक्स दे रखी है वो सिमेट्रिक है, यानी A transpose equals to A है। तो हम जो कॉमन ले रहे हैं वो रो से भी ले सकते हैं और कॉलम से भी ले सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे फर्स्ट रो से x common ले रहा हूँ, तो अगर x common लूँगा तो यहाँ मुझे 1 है, तो 1 से अगर x common लेंगे तो मुझे मिलेगा 1 अपॉन x, और यहाँ x common ले लिया तो यहाँ पे 1 बचेगा। यहाँ जो 1 है तो 1 को इस प्रकार लिख सकते हैं x upon x, और अगर x common ले लेंगे तो 1 अपॉन x बचेगा। सिमिलरली यहाँ पे भी 1 अपॉन x। तो फर्स्ट रो से x common लेने पर हमारे पास ये वैल्यू बचेंगे। सेकेंड रो से y common लेंगे तो y common लेने पर 1 को मैं लिख सकता हूँ y upon y, और y common लेने पर 1 अपॉन y बचेगा, तो 1 upon y, 1 upon y plus 1, 1 upon y। और थर्ड रो से अगर z common लेंगे तो मुझे मिलेगा 1 upon z, 1 upon z, 1 upon z plus 1। तो ये हमें एक सारणिक मिल गया। इस सारणिक को सरल करके हमें इसका मान और ज्ञात करना है। तो x Y Z हमने कॉमन ले लिया। अब ये सारणिक हमारा देखा हुआ है, अगर आपको एक डायरेक्ट रिजल्ट याद है तो आप इससे डायरेक्ट वैल्यू ले सकते हैं। प्रीवियस लेक्चर में मैंने बताया था, यदि कोई सारणिक का एक कॉलम हो ए बी सी, दूसरा कॉलम भी हो ए बी सी, तीसरा कॉलम भी हो ए बी सी, और जो डायगोनल के एलिमेंट यानी विकर्ण के अवयव हैं वहाँ पे अगर सब जगह 1 ऐड कर दें, एक जोड़ दें, तो इस सारणी का मान होता है 1 + a + b + c। तो ये रिजल्ट मैं यहाँ पे काम में ले रहा हूँ। हमारा अगर हम फर्स्ट कॉलम देखें तो 1 अगर हटा दें तो 1 upon x, 1 upon y, 1 upon z। यहाँ से भी 1 हटा दें तो 1 upon x, 1 upon y, 1 upon z, और यहाँ से भी 1 हटा दें तो 1 upon x, 1 upon y, 1 upon z।
तो अगर ए की जगह 1 अपॉन एक्स ले लें, बी की जगह 1 अपॉन वाई, सी की जगह 1 अपॉन जेड और सभी जगह डायगोनल में 1 ऐड है, तो इसका रिजल्ट मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ। तो इसकी वैल्यू जाएगी बाहर पहले से कॉमन एक्स वाई जेड और इस सारणी का मान होगा 1 प्लस ए की जगह 1 अपॉन एक्स, बी की जगह 1 अपॉन वाई, सी की जगह 1 अपॉन जेड। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, यानी हमारा आंसर होगा फर्स्ट। तो ये तो हमने मेथड से किया, थोड़ा सा रिजल्ट का उपयोग लिया। अगर हम रिजल्ट का उपयोग भी नहीं लेंगे तो हमें संक्रिया लगानी पड़ेगी कि इनको सबको ऐड करना पड़ेगा, यानी R1 में R1 plus R2 संक्रिया लगाएंगे तो R1 में R1 plus R2 plus R3 लगाने के बाद में ये राशि कॉमन आएगी और अंदर जो सारणिक बचेगा उसका मान सरल करने पर 1 आएगा। तो ये तो हो गया जनरल मेथड। अब अगर इसी क्वेश्चन को हम एक बार प्रसार से भी करते हैं और फिर हम देखते हैं कि क्या वैल्यू पुट करके भी चेक कर सकते हैं, तो अगर 2-3 मेथड और ट्राई करेंगे तो पता लगेगा कि कौन सा मेथड सबसे ईजी है और किस प्रकार हमें एग्जाम में करना चाहिए। आइए इस सारणी का प्रसार करते हैं और प्रसार करने पर क्या मेथड लेंथी होता है या इजी होता है वो देखते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं इसको प्रसार करेंगे तो मुझे सबसे पहले डायगोनल के एलिमेंट मैंने मल्टीप्लाई किए तो मुझे मिलेगा 1 plus x into 1 plus y into 1 plus z। ऐसा आप मल्टीप्लाई करना मैं काफ़ी बार बता चुका हूँ प्रीवियस लेक्चर्स में। इसके बाद इसके बराबर का जो डायगोनल है उसको मैंने इससे मल्टीप्लाई किया तो 1 इंटू 1 इंटू 1 1 आ जाएगा और इसके इस साइड का जो डायगोनल है 1 इंटू 1 इंटू 1 इससे भी 1 आ जाएगा। और सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है तो हमेशा ये सेकंड टर्म और थर्ड टर्म हमेशा इक्वल आती है, यानी ये 1 आएगा तो ये भी क्या आएगा, 1 आएगा। तो तीन पद हैं वो हमने प्लस के लिख दिए, बाकी जो तीन पद हैं वो माइनस के आएंगे। तो सबसे पहले मैंने ऑफ डायगोनल के एलिमेंट को मल्टीप्लाई किया तो 1 into 1 plus y into 1 यानी 1 प्लस वाई। इसके बाद में इस ऑफ डायगोनल के पैरेलल जो एलिमेंट हैं उनको मैंने इस कॉर्नर वाले एलिमेंट से मल्टीप्लाई किया तो 1 into 1 into 1 plus z यानी 1 प्लस जेड। और यहाँ पे इन दोनों को मैंने इस कॉर्नर वाले एलिमेंट से मल्टीप्लाई किया तो मुझे मिलेगा 1 into 1 into 1 plus x यानी 1 प्लस एक्स। तो ये हमने इसका प्रसार लिख दिया। अब इसको सरल करेंगे तो सरल करने में सबसे जो बड़ी दिक्कत आती है वो आती है कि ये इन तीन का मल्टीप्लाई है। अगर हम ये इस तीन का मल्टीप्लाई इजीली लिख सकते हैं तो फिर आंसर तुरंत आ जाता है, और अगर इसका मल्टीप्लाई करने में हम काफ़ी टाइम लगाते हैं तो इसमें टाइम एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा, यानी हमारा टाइम कंज्यूम होगा। तो मैं एक बार इसका जो मल्टीप्लाई वो डायरेक्ट लिख रहा हूँ, आप भी जब भी इस क्वेश्चन को सोल्व करें तो इसका मल्टीप्लाई डायरेक्ट लिखने की कोशिश करना। उसका डायरेक्ट लिखने का फायदा क्या होगा वो अभी देखेंगे। नहीं याद रहता कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मल्टीप्लाई करना है वो हम कर सकते हैं इजी वे में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो 1 1 1 तीनों जगह स्टार्टिंग में 1 है तो 1 लिखा मैंने, एक्स वाई जेड, तो एक पद एक्स वाई जेड का आएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले कांस्टेंट टर्म, फिर x plus y plus z, फिर दो दो को मल्टीप्लाई करके लिखेंगे तो x y plus y z plus z x, और फिर 3 को मल्टीप्लाई लिखेंगे तो एक्स वाई जेड। तो इसका मल्टीप्लाई ये आता है, ये आपको थोड़ा सा दिमाग में रहना चाहिए। दोबारा बता रहे हैं कि आपको सबसे पहले कांस्टेंट टर्म, फिर 1 1 वेरिएबल, फिर 2 का मल्टीप्लाई वेरिएबल की फॉर्म में और 3 का मल्टीप्लाई, ये आपको याद रखना है। इसका मल्टीप्लाई होता है। अगर आप इनको आपस में पहले 2 को मल्टीप्लाई करोगे तो मुझे मिलेगा 1 plus y plus z plus y z, और फिर इसको मैं अगर 1 प्लस एक्स से मल्टीप्लाई करूँगा तो भी यही हमें 8 पद मिलेंगे। अगर ये 8 पद आप डायरेक्ट लिख देते हो तो फिर इस क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। 1 प्लस 1 2, और यहाँ पे अगर ब्रैकेट की बात करें तो यहाँ पे 1 plus 1 plus 1 3 plus x plus y plus z। अब यहाँ पे जो x plus y plus z है ये प्लस का है, और ये जो x plus y plus z है ये किसका है, माइनस का है, अंदर मल्टीप्लाई करने पर। तो मुझे यहाँ पे कांस्टेंट टर्म की ओर बात करें तो 1 प्लस 2 3, ये माइनस का 3, ये भी आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो मुझे मिलेगा x y plus y z plus z x plus x y z। ये जो वैल्यू मिली है, अगर मैं इनको आपस में मल्टीप्लाई करके लिखता हूँ या फिर यहाँ से एक्स वाई जेड कॉमन लेता हूँ तो मुझे ये चीज़ कन्वर्ट हो जाएगी, या फिर इसको मल्टीप्लाई करके लिखता हूँ तो मुझसे ये चीज़ मिल जाएगी। तो अगर एक बार मैं यहाँ कॉमन लेके लिख देता हूँ, मैंने क्या किया, एक्स वाई जेड, जेड से मल्टीप्लाई किया, जेड से डिवाइड किया, इस टर्म को मैंने एक्स से मल्टीप्लाई किया, एक्स से डिवाइड किया, यहाँ पे वाई नहीं है तो वाई से मल्टीप्लाई किया और वाई से डिवाइड किया और इसको एज it is लिखा, और यहाँ से एक्स वाई जेड कॉमन लिया तो एक्स वाई जेड कॉमन लेने पर 1 upon z plus 1 upon x plus 1 upon y plus 1, rearrangement करके लिखा तो x y z 1 plus 1 upon x plus 1 upon y plus 1 upon z, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है। तो एग्जाम में वैसे इस मेथड से सोल्व करना नहीं है, इतना टाइम लगाना भी नहीं है, लेकिन अगर इस मेथड से हमारा सोल्व किया हो तो हम डायरेक्ट आंसर टिक कर सकते हैं। तो उसके बारे में हम कुछ चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं इस फर्स्ट ऑप्शन को मल्टीप्लाई करके लिखूं तो एक्स वाई जेड को अंदर मल्टीप्लाई किया तो मुझे मिलेगा एक्स वाई जेड, एक्स वाले पद से मल्टीप्लाई किया तो वाई जेड, इससे मल्टीप्लाई किया तो वाई कैंसिल हो जाएगा, एक्स जेड बचेगा, और इससे मल्टीप्लाई करेंगे एक्स वाई जेड को तो जेड कैंसिल हो जाएगा, एक्स वाई बचेगा। ये हमारा फर्स्ट ऑप्शन है। सेकंड ऑप्शन है एक्स वाई जेड, और थर्ड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन हमारे पास ये है। अब अगर मैं इस सारणिक का प्रसार करता हूं तो किसी भी हालत में मुझे बट्टे में कोई भी राशि नहीं मिल रही। अगर हम देखें तो किसी भी पद में हर में कुछ भी विद्यमान नहीं है, यानी हर में केवल एक है। न्यूमरेटर में वैल्यू मिल रही है, डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं मिल रहा। लेकिन यहाँ पे थर्ड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन में डिनोमिनेटर में वैल्यू है।
यहाँ पे भी डिनोमिनेटर में वैल्यू है, लेकिन अगर अपन मल्टीप्लाई करके लिखते हैं तो डिनोमिनेटर की वैल्यू कैंसिल हो जाती है। तो हम बिना सोल्व के भी हिसाब लगा सकते हैं। जब सारणिक में हर में कोई राशि नहीं है, डिनोमिनेटर में कोई वैल्यू नहीं है, तो फिर आंसर में वैल्यू नहीं आ सकती, और जब आंसर में वैल्यू नहीं आ सकती तो थर्ड और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट नहीं हो सकते। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे। अगर ये क्वेश्चन हम बार बार देखेंगे तो काफ़ी बार सामने आता रहता है, तो हमें पता रहेगा कि इसका आंसर ये है और या इस फॉर्म में है, तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, यानी इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। इसका रीज़न यही है कि बट्टे में कोई राशि नहीं है तो दो ऑप्शन कट गए। एक्स वाई जेड अगर हम इतनी बार सोल्व करेंगे तो पता रहेगा कि इसका आंसर एक्स वाई जेड नहीं है, तो फिर कौन सा ऑप्शन बचा, फर्स्ट ऑप्शन बचा। तो ये मैंने इसको मेथड से सोल्व करके इसलिए बताया कि आपको दिमाग में रहे कि बट्टे वाला ऑप्शन इसमें देखते ही क्या करना है, कैंसिल करना है। तुक्का भी लगाएं तो कम से कम थर्ड और फोर्थ ऑप्शन में तो बिल्कुल भी तुक्का नहीं लगना चाहिए। अब अगर इसी क्वेश्चन को और इजी मेथड से करना चाहें, इस प्रसार से सिर्फ एक चीज़ रह रही है कि इस प्रसार से जो 8 पद आते हैं उसमें 4 पद हैं वो कैंसिल हो जाते हैं और बाकी के जो 4 पद हैं वो 4 पद हमारा आंसर होते हैं। तो अगर आपको थोड़ा सा प्रसार याद है, थोड़ा सा आंसर याद है, तो आप इजीली इसका प्रसार लिख दोगे। फिर भी आप नहीं करना चाहो तो फिर कैसे करेंगे, तो एक मेथड ये है कि आप यहाँ पे x plus 1 को 0 मान लो। तो मैंने अगर इसी क्वेश्चन को किसी मतलब थर्ड मेथड से सोल्व करना चाहें, फर्स्ट और सेकंड मेथड हम डिस्कस कर चुके हैं, तो थर्ड मेथड से अगर सोल्व करना चाहें तो मैंने लिया x plus 1 equals to 0, या फिर ये कहें कि x equals to -1। तो अगर मैं x equals to -1 लेता हूँ तो ये वैल्यू 0 हो जाएगी। अब बाकी का प्रसार करना बिल्कुल ईजी है, और प्रसार करना ईजी है, उससे अगर हम इसमें वैल्यू सोल्व करेंगे, यानी अगर ऑप्शन में x की वैल्यू -1 रखेंगे तो -1 रखते ही 1 प्लस 1 अपॉन x ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। -1 रखते ही यहाँ पे -1 आ जाएगा, यहाँ पे -1 रखते ही माइनस वाई जेड, और यहाँ पे -1 रखते ही ये minus y z into bracket में 1 upon y plus 1 upon z. और अगर आप प्रसार करके इसको सोल्व करेंगे तो बिल्कुल ईजी वे में हो जाएगा। तो ये हो जाएगा 0 1 1 1 1 plus y 1 1 1 1 plus z. अब इसका प्रसार हमें करना है, तो प्रसार करेंगे तो इसको मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करने पर 0, इसको इससे मल्टीप्लाई किया 0 प्लस 1 प्लस 1, फिर तीन पद माइनस के आएंगे तो यहाँ से आएगा 1 प्लस वाई, और इसके बाद इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो 0, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का 1 प्लस जेड। और सोल्व करके लिखा तो यहाँ पे प्लस का 1 इस -1 से कैंसिल, ये प्लस का 1 इस -1 से कैंसिल, तो माइनस वाई माइनस जेड, और माइनस वाई माइनस जेड सिर्फ फर्स्ट ऑप्शन से मिलेगा, तो हमारा correct option again first option. एक वैल्यू और मैं बताना चाहूँगा कि इसको और किस प्रकार से कर सकते हैं, तो वो है x equals to y equals to Z equal to तीनों की वैल्यू अगर हम 1 1 1 ले लें, अगर तीनों की वैल्यू 1 लेते हैं तो उससे एक चीज़ तो क्या रहेगा कि फर्स्ट ऑप्शन और थर्ड ऑप्शन है वो सेम वैल्यू देंगे, क्योंकि अगर 1 1 वैल्यू पुट करेंगे तो ये वैल्यू 1 और ब्रैकेट में इसके और ये वैल्यू दोनों इक्वल हैं, तो इससे जो वैल्यू आएगी वही वैल्यू से आएगी। यानी इससे हमें अगर 1 1 1 रखने पर 4 मिल रहा है तो इससे भी हमें क्या मिलेगा 4। तो फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन हमारे क्या मिलेंगे, सेम मिलेंगे। लेकिन अगर हमारे ये दिमाग में है कि अगर इस सारणिक का प्रसार करते हैं और बट्टे में कुछ नहीं आता, तो थर्ड ऑप्शन अगर हमने पहले ही क्या कर दिया है, कैंसिल कर दिया है, तो ऑप्शन बचेगा सिर्फ फर्स्ट ऑप्शन। तो अगर मैं एक्स वाई जेड की वैल्यू 1 1 1 लेता हूं तो मुझे जो सारणिक मिलेगा वो मिलेगा 2 1 1 1 2 1 1 1 2। और इस सारणिक को आप मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, 4 आएगी। लेकिन मैं इसको मल्टीप्लाई करने के लिए नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं इसका रिजल्ट आपको डायरेक्ट दिमाग में रहना चाहिए। कैसे रहना चाहिए, मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि अगर कोई सारणिक है और उसका फर्स्ट कॉलम है ABC, second column भी ABC है और थर्ड कॉलम भी ABC है, और उसके डायगोनल के एलिमेंट में अगर 1 1 ऐड है तो a plus 1, b plus 1 और c plus 1 है, तो उसकी जो वैल्यू होती है वो होती है 1 plus a plus b plus c। अब अगर मैं a b c सबकी वैल्यू यहाँ पे 1 1 1 रख देता हूं तो ये हो जाएगा 1 प्लस 1 2 1 1 2 1 1। यहाँ पे रखेंगे तो 1 2 1 1 2 1 और यहाँ रखेंगे तो 1 1 2 1 1 2। यानी अगर ए बी सी तीनों की वैल्यू अगर 1 रखते हैं तो यहाँ पे होगा 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 यानी 4, तो इसका मान 4 होगा। ये हमारे डायरेक्ट दिमाग में होना चाहिए। बाकी अगर हम इसको कैलकुलेट भी करेंगे तो इजीली इसकी वैल्यू कितनी प्राप्त हो जाएगी, 4 प्राप्त हो जाएगी। और अगर 1 1 1 रखने पर 4 प्राप्त हो रहा है तो ये 1 1 1 रखने पर 1 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 ये 4 हो गया, तो हमारा correct option again first option. बाकी किसी भी ऑप्शन से हमें 4 नहीं मिलेगा। सेकंड और फोर्थ ऑप्शन से, सेकंड ऑप्शन से 1 मिलेगा, फोर्थ ऑप्शन से 3 मिलेगा, इससे 4 मिलेगा, मैं पहले ही बता चुका हूँ। लेकिन वो 4 हम पहले ही कैंसिल कर देंगे क्योंकि यहाँ पे बटे में राशियाँ हैं जो कि एलसीएम लेके सोल्व करने पर भी क्या होंगी, आपस में कैंसिल नहीं होंगी। तो किसी को अगर ये कैंसिल करने में दिक्कत है तो पहले एलसीएम ले लेना, बाद में सोल्व कर लेना। मोरल ऑफ the story क्या है कि इस क्वेश्चन का आंसर हमें देखते ही दिमाग में आना चाहिए कि क्या होगा, x y plus y z plus z x in plus x y z, या फिर एक्स वाई जेड कॉमन लेने के बाद में ब्रैकेट में 1 plus 1 upon x plus 1 upon y plus 1 upon z।